बैंक जाए तो नमस्कार दोस्तों, आपका हमारे चैनल में स्वागत है। वर्तमान समय में जिस तरह महंगाई बढ़ रही है, इनकम उसकी अपेक्षा बहुत कम है। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनकी आय का कोई निश्चित स्रोत नहीं होता। ऐसे में उनके लिए जीवन यापन की एक बड़ी समस्या बन जाती है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार यदि कुछ साधारण उपाय विधि पूर्वक किए जाए तो इनकम का स्रोत स्थायी हो जाएगा, साथ ही उसमें बढ़ोतरी भी होगी। उपाय नंबर वन, जब भी आप बैंक में पैसा कराने या निकालने जाएं तो मन ही मन Ma Lakshmi के मंत्र का जाप करें। यदि लक्ष्मी मंत्र याद न हो तो विष्णु मंत्र का जाप भी किया जा सकता है। ऐसा करने से लेन देन में आपको लाभ होगा, साथ ही बैंक में जमा राशि भी बढ़ती रहेगी। लक्ष्मी मंत्र है ओम श्रीम श्रीयै नमः और नारायण का मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय। उपाय नंबर दो, शुक्ल पक्ष के शुक्रवार को यथाशक्ति चावल भगवान शिव के मंदिर में ले जाए। अब अपने दोनों हाथों में जितने चावल आ जाए उतने शिव जी को अर्पण कर दें और भगवान शिव से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें। जितने चावल के दाने शिव जी को अर्पण किए जाएंगे उसका उतने से हजार गुना फल मिलता है। अब बचा हुआ चावल गरीबों में बांट दें। यह इनकम बढ़ाने का अचूक उपाय है। उपाय नंबर तीन, हर शुक्रवार को तुलसी के पौधे के पास गाय के घी का दीपक जलाएं और इस मंत्र का जाप करें। मंत्र है ओम श्रीम श्रीम श्रीम। इस उपाय से आपके बैंक अकाउंट में धन सदैव बढ़ता रहेगा। यदि आप किसी ऑफिस में काम करते हैं या आपकी कोई दुकान है तो आप अपने वर्क टेबल पर मोती शंख भी रखें। यह उपाय करने से निश्चित ही आपका बैंक बैलेंस बढ़ने लगेगा। उपाय नंबर चार, जब किसी महीने की कृष्ण पक्ष में भरणी नक्षत्र आए तो उस दिन पानी से भरे हुए चार कलश लेकर किसी सुनसान जगह पर जाएं और वहां उन कलशों को रखकर चुपचाप चले आएं। फिर दूसरे दिन जाकर जो कलश खाली मिले उसे घर ले आएं, शेष को वहीं छोड़ दें। खाली कलश को घर के एकांत कोने में रखकर रोज उसकी पूजा करें तो उस व्यक्ति पर लक्ष्मी प्रसन्न होकर उसके घर में निवास करती है। उपाय नंबर पाँच, धन प्राप्ति के उपायों में कई वस्तुओं का उपयोग किया जाता है जो माता लक्ष्मी को प्रिय है। ऐसे ही एक वस्तु है समुद्र से निकलने वाली कौड़ियाँ। देखने में ये बहुत ही साधारण होती है, लेकिन इनका प्रभाव बहुत अधिक होता है। इसके उपाय से इनकम बढ़ने लगती है। चांदी के सिक्कों के साथ यदि कौड़ियाँ धन स्थान पर रखी जाए तो निश्चित ही धन लाभ होता है। कौड़ियों को केसर या हल्दी से रंग में रंग कर पीले कपड़े में बांध कर तिजोरी में रखने से लाभ होता है।
गले में, तिजोरी में या अलमारी में जहाँ पैसे रखते हैं वहाँ कौड़ियाँ रखने से अचानक धन लाभ होता है। उपाय नंबर छः, बुधवार की सुबह जल्दी उठकर स्नान आदि से निपट कर लक्ष्मी जी की मूर्ति या तस्वीर स्थापित करें। इसके बाद मूर्ति या तस्वीर की विधिवत पूजा करें। लक्ष्मी जी के चरणों पर इत्र लगाएं और इसके बाद इस मंत्र का पांच बार जाप करें। मंत्र है ओम लीम ऐम क्लीम श्रीम। मंत्र एक बार फिर सुने, ओम लीम ऐम क्लीम श्रीम। इसके बाद श्री किसी और कुंवारी कन्या को भोजन करवा कर उसे दक्षिणा, वस्त्र आदि भेंट स्वरूप प्रदान करें। तत्पश्चात लक्ष्मी जी की वह मूर्ति या तस्वीर अपने पूजा स्थान पर या कार्यस्थल पर स्थापित कर दे। आप देखेंगे कि कुछ ही दिनों में आपकी हर समस्या का निदान हो जाएगा और धन आगमन भी होने लगेगा। उपाय नंबर सात, किसी गुरुवार को एक पीले रंग का रुमाल या कपड़ा लेकर किसी ऐसे मंदिर में जाए जहां तुलसी का पौधा लगा हो। अब उस तुलसी के पौधे के पास आसपास जो घास उगी है उसे तोड़कर पीले कपड़े या रुमाल में रखकर वापस घर ले आए। इसको व्यापार स्थल पर या घर में रख दें। कुछ ही दिनों में व्यापार में वृद्धि और धन में बरकत दिखाई देने लगेगी। उपाय नंबर आठ, एक पीले कपड़े पर कुमकुम से पांच बार इस मंत्र को लिखें, ओम श्रीम शिवत्वम श्रीम ओम। मंत्र एक बार फिर सुने, ओम श्रीम शिवत्वम श्रीम ओम। अब इस कपड़े पर पांच कमल के फूल, पांच कौड़ी, पांच गोमती चक्र और एक मोती शंख रखकर शुक्रवार की रात किसी लक्ष्मी मंदिर में चुपचाप रखाएं। इस उपाय से जल्दी ही आपकी इनकम का स्रोत स्थायी हो जाएगा और उसमें बढ़ोतरी भी होगी। उपाय नंबर नौ, किसी शुभ योग में रात के समय लाल कपड़े पहनकर आसन पर बैठे और सामने दस लक्ष्मी कारक कौड़ियाँ रखकर एक बड़ा तेल का दीपक जला ले और प्रत्येक कौड़ी को सिंदूर से रंग कर हकीक की माला से इस मंत्र की पांच बार जाप करें। मंत्र है ओम ह्रीम श्रीम श्रीये फट। मंत्र एक बार फिर सुने, ओम ह्रीम श्रीम श्रीये फट। इस प्रयोग से लक्ष्मी शीघ्र ही प्रसन्न हो जाती है और आपके जीवन में फिर कभी धन की कमी नहीं होती है। उपाय नंबर दस, रास्ते में जाते समय या कहीं कोई किन्नर नजर आए तो अब उसे अपनी इच्छा के अनुसार कुछ रुपये भेंट आदि करे, संभव हो तो उसे भोजन भी कराए। उसके बाद उस किन्नर के पास से एक सिक्का, उसके पास रखा हुआ जो खुद का सिक्का जो किसी के द्वारा दिया हुआ नहीं हो, मांग लें। इस सिक्के को अपने गले, कैश बॉक्स या धन स्थान पर रखें। आप देखेंगे कुछ ही दिनों में आपकी सेविंग बढ़ जाएगी और साथ ही इनकम भी। इसी प्रकार और भी रोचक जानकारी के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक व शेयर करें। हमारे चैनल में विजिट करने के लिए धन्यवाद।